नवस्का सात्यों आज हम केमिस्ट्री जो राजस्तानी उनिवसिटी द्वारा 2021 में जो पेपल लिया था केमिस्ट्री इंट्रेंस का उसको आज सोलूशन करवाएंगे उसको मलब आंसर की बताएंगे पेपर किस पेटन पर आते हैं आपको आईडिया लग जाएगा कि इस प् केमिस्ट्री की करते हैं चलो साध्ययों बीना वही हम इस वे देखो आपको पेपर का सोलूशन तो यह को यह यूटुब चैनल पर सारे पिपर मिल जाएंगे आपको और पीडियाप की जरूरत है तो नीचे मैंने कॉंटेक्ट दिया है नीचे कॉंटेक्ट दिया है इस पर तो आप कॉल कर सकते हो और नीचे यूटूब पर मिल जाएगा इसके बाद यह दोजार बारे के पेपर हैं इस सारी पीडिया पकर चाहिए आपको तो इस वाटसप नंबर पर आपको कॉंटेक्ट कर सकते हो तो साथियो पहला कुशन स्टार्ट करते हैं 2021 तो नीचे थोड़ी कल आपका एक्जाम है मैं आपकी कोसिसर करूंगा कि जादा से जादा आज आपके पेपर हो सॉलूशन हो आपका जितने भी आपके एक्जाम अलब पेपर लगे हैं 2012 से 2021 तक क्योंकि 2020 में तो कोई पेपर नहीं हुए तो उनका सॉलूशन में नहीं कर बाऊंगा थोड़ा य नहीं आएगी तो इसलिए मैं 2021 से शुरुआत कर रहा हूं तो साथियो कहां पहुंचगे हम साथियो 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 और वेज़े तो सब बढ़िया होंगे आपको टेंशन भी लग रही होगी कि किस प्रकार के एक्जाम पेपर आएंगे एक कौन सा है कि सिर का है 2019 इसके ब होते थे रीजिनीग जी कि कि को पसंना वह अटा दिया अब सो कुछे जाते है निव फैर्ट है आया आपका दू इसकी चेया मती एक कॉंसा यह जूमेटरी तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, B option is the correct answer, B option is the correct answer, Ns4 positive, A, B option is the correct answer, इसके बाद second question आता है आपका two number, nitrogen अनू और उसके आयनों के स्ताथ्तों का सही करम है, nitrogen अनू और उने के स्ताथ्तों का सही करम, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, A option, A option is the right answer, इसका A option is the right answer, N2 greater than, N2 positive, N2 negative, greater than, N2 to negative, इसका right answer A option हो जाएगा, इसके बाद next question आता है आपका three number, plaster of Paris, very very simple question आया है, इसको आप 10th class चे पढ़ते आ रहे हैं, 8th class में भी पढ़ाया जाता है, तो इसका right answer हो जाएगा, three number का right answer हो जाएगा, A option is the correct answer, यानि C A S O 4 dot 1 by 2 S 2 O, इसका right answer हो जाएगा, A option is the correct answer, इसके बाद next question पढ़ते हैं, आपका phone number, इसका right answer हो जाएगा, B option is the correct answer, इसका right answer हो जाएगा, B option is the correct answer, इसके बाद next question आता है, आपका five number, कौन hydrolit खेलाता है, hydrolit बहुत बार repeat हो जाएगा है इकुशन, और impotent भी है, तो hydrolit पूचा है, तो कौन hydrolit खेलाता है, तो इसका right answer हो जाएगा, आपका D option, C A S 2, C A S 2 hydrolit खेलाता है, C A S 2 hydrolit खेलाता है, इसका right answer हो जाएगा, calcium hydroxide, C A S 2 hydrolit खेलाता है, इसके बाद next question आता है, आपका, इसके बाद next question आता है, six number, M N 4 minus, M N 4 negative के, रंगीन होने का करण, M N 4 रंगीन होता है, जिसका करण क्या होता है, तो इसका six number का right answer हो जाएगा, आपका D option, यानि legend होता है, वो metal, metal, आविस, इस्तानांतरन, संकर्मन, यानि legend के द्वारा, metal को आविस का इस्तानांतरन किया जाता है, तो इसका right answer हो जाएगा, D option is the correct answer, D option is the correct answer, इसके बाद next question आता है, आपका seven number, XC of 4 में संकर्ण की अवस्ता और जियामती है, बिल्कॉल very very important question है, seven number का right answer हो जाएगा, आपका A option is the correct answer, seven number का right answer कौन सा हो जाएगा, seven number का right answer हो जाएगा, A option is the correct answer, SP3D2, बर्क पिरामेडी, जो जामती होती है, वो बर्क पिरामेडी होती है, और जो आईवरडाइजेशन होता है, वो SP3D2 होता है, इसके बाद next question आता है, आपका eight number, SIC, A option is the correct answer, क्योंकि सातियों में क्या है, इसका solution, बिस्त्रिस solution इसलिए नहीं बता पा रहा हूँ, क्योंकि समय की बहुत बच्चत है, इंटरेंस का paper अभी फिलाल में होने बाला है, तो सातियों क्या है कि, answer में बताता जाता हूँ, answer की की अनुसार, और अब इनको क्या है, एक वार revise कर लेंगे, तो आपको बहुत फायदा होगा, repeat question होते हैं, बहुत सारे repeat question आते हैं, तो इसका carbon random SIC हो जाएगा, इसके बाद next question आता है, आपका nine number, नेमन मैंसे कौन सी πाई अमलल लिगंड है, पाई अमलल लिगंड पूचा है, नेमन मैंसे कौन सी पाई अमलल लिगंड है, तो nine number का right answer हो जाएगा, C option, यानि N2, N2 right answer हो जाएगा इसका, C option is the correct answer, इसके बाद next question आता है, आपका ten number, नेमन मैंसे कौन सी दातू प्रकास भिद्धत प्रभाव नहीं दर्शाती है, यानि दातू का नाम पूचा है, मेटल का नाम पूचा है, जो photoelectric effect नहीं दर्शाती है, तो ten number का right answer हो जाएगा D option, यानि lithium जो दातू है, वो photoelectric effect नहीं दर्शाती है, तो इसका right answer हो जाएगा D option is the correct answer, लीथियम दातू, इसके बाद next question आता है आपका 11 number, इस्पेक्ट्रो रासाइनेक स्रेणी में, लिगेंड की बिपार्टन चमता का सही किरम क्या है, सही किरम पूचा है, तो इस्पेक्ट्रो रासाइनेक स्रेणी में, लिगेंड की बिपार्टन चमता का सही किरम, तो 11 का right answer हो जाएगा, B option is the correct answer, B option is the correct answer, यानि F minus less than H2O, less than NS3 less than CO, तो इसके बाद next question आता है आपका 12 number, K4, EPCN का hall 6, K4, EPCN का hall 6, और K3, EPCN का hall 6 के चुम्म की आगुण के मान किरम से है, यानि चुम्मकी आगुण के मान पूछे हैं, तो ये very very चुम्मकी आगुण most important topic है, इससे question पूछे जाते हैं हर बार, तो चुम्मकी आगुण के मान पूछे हैं, तो इन में क्या है किरम से मतलब, चुम्मकी आगुण के मान क्या होंगे, तो 12 का राइट आंसर हो जाएगा A option, यानि K4 APCN का all 6 इसका तो हो जाएगा 0, और जो ये K3 APCN का all 6 इसका हो जाएगा 1.3 वर्मेगेटन, वर्मेगेटन, ये क्या है चुम्मकी आगुण के ये काई होती है, वर्मेगेटन, इसके बाद next question आता है आपका 13 नमर, CS3 का all 3, तो इसका right answer, C option is the correct answer, इसके बाद next question आता है आपका 14 नमर, D7, D7 electronic विन्याज के लिए आधियावस्ता पता है, D7 electronic विन्याज के लिए आधियावस्ता पता है, तो इसका right answer हो जाएगा, 14 का right answer, 14 का right answer आपका A option, यानि F4, इसका राइट आंसर हो जाएगा इसके बाद next question आता है आपका 15 number निमनले कितमे से किसका चुमक की आगुण का मान आगितिक्तम होता है चुमक की आगुण बहुर मैंगे टौन वह सी से आएगा जी question उसी से आएगा तो मतलब repeat मतलब question वह very very important topic है जो चुमक की आगुण है नौ वह very very important topic है तो 15 का right answer हो जाएगा c option is the correct answer c option is the correct answer dy3 plus dy3 positive तो इसका right answer हो जाएगा c option is the correct answer इसके बाद next question आता है 16 number निमनले कितमे से किसे कितम रूप से बनाया है तो इसका right answer हो जाएगा इसके बाद next question आता है आपका 17 number पेंटा अमीन सलफेटो कोवाल्ट यानि थर्ड टेट्रा हाइड्रोक्सी जिंकेट टेट्रा हाइड्रोक्सी जिंकेट सेकेंड का सुत्र सुत्र पूचा है तो यह क्या है आपका सुत्र पताईए तो उपस हैस वही हो जाए योगे कहना उन उनमें से question आया गया है तो इसका right answer हो जाएगा 17 का A option is the correct answer यानि C A S O 4 C A S O 4 N S 3 का hall 5 Z N O H का hall 4 तो इसका right answer हो जाएगा A option is the correct answer इसके बाद next question आता है आपका 18 नमर निम्न लिखित मेंसे S अमान पातन अवगिरिया का उधारण है S अमान पातन अवगिरिया का उधारण पूचा है आपसे तो S अमान पातन अवगिरिया का उधारण इसमें से right answer हो जाएगा आपका B option यानि first और third first और four इसके right answer है ये वाला और four तो इसका right answer हो गया B option is the correct answer इसके बाद next question आता है आपका 19 नमर एलकीन के समायवी करण में उपयोग आने वाला समांगी उत्पिरिया का मलब केटालिस्ट का नाम पूचा है आपसे तो एलकीन के समायवी करण में कौन सा homogenius में कौन सा उत्पिरिया काम आता है तो 19 का right answer हो जाएगा आपका B option B option is the correct answer as as CL2 CO2 का hal twice A is right answer हो जाएगा तो इसके बाद next question आता है आपका 20 number वहादातु carbonil जो EAN नियम का पालन नहीं करता है तो 20 का राइट आंसर हो जाएगा, आपका D option is the correct answer, MnCO5, MnCO5 का CO5, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, D option is the correct answer, इसके बाद next question आता है, आपका 21, जब कार्वो लीथियम यहोगे, कार्वन डायोकसाइड से अविकरिया करता है, तो बनने वाला उत्पाद है, तो उत्पाद is the correct answer, कार्वो लेकर इसका राइट आंसर हो गया, इसके बाद next question आता है, आपका 22, 22, हीमो गिलोविन की ऑक्सी करत अवस्ता है, हीमो गिलोविन की ऑक्सी करत अवस्ता, अगर भायो की student तो बिल्कुल आपको आता होगा, बिल्कुल सिंपल question आता है, 22 का राइट आंसर हो ज नाइटोजन और फॉस्पोरस का संकरण क्रमसे है, फॉस्पाजीन जो योगिक है, उसके अंतरगत नाइटोजन और फॉस्पोरस का संकरमन क्रमसे है, मतलब क्या है संकरमन, तो 23 का राइट आंसर हो जाएगा, D option, SP2 थदा SP3, D option is the correct answer, इसके बाद next खुजन आता है आपका, 25, लापोर्ट गचक और चकरण चैन नियम क्रमसे है, लापोर्ट गचक और चकरण चैन नियम क्रमसे है, तो 24 का राइट आंसर हो जाएगा, A option is the correct answer, डेल 1 इक्वल पिलस माइनस बन थता डेल S इक्वल 0, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, A option is the correct answer, इसके बाद next question आता है आपका 25, लक्स प्लड सिद्दान्त की अनुसार निम्ल कितमे से कौन सा योगम ओवेधर्मी है, लक्स प्लड सिद्दान्त की अनुसार, जो लक्स फ्लड थियोरी थी, उसके अनुसार कौन सा योगम ओवेधर्मी है, ओवेधर्मी पूचा है तो 25 का राइट आंसर हो जाएगा, आपका C option, Zeno, Zinc Oxide और Al2O3, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, C option is the correct answer, इसके बाद next question आता है, आपका 26, किंदरिये परवाणू के लिए निम लेकित में से सही उजकता कोस इलेक्ट्रोन योगमों की संक्या है, सही उजकता कोस इलेक्ट्रोन योगमों की संक्या पूचिए, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, 26 का राइट आंसर हो जाएगा, A option is the correct answer, यानि पस्ट परवावर, 0 पस्ट में, और 2 में हो इसका राइट आंसर हो जाएगा, A option, यानि इलेक्ट्रोन योगमों की संक्या पूचिए, इन चारों जो आप्शन दिये हैं, इनका राइट आंसर हो जाएगा, A option is the correct answer, इसके बाद नेक्स कुछन पूचा जाता है, आपका 27, निम लेकित को बंद लंबाई की गटते हुए क्रम में जमाईए, यह आपको SHC bond H N bond H O bond H E दिया है आपको, तो इसको क्या है कि आपको किस में लखना है, बंद क्रम की गटते हुए क्रम में लखता है, गटते हुए क्रम में लेना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, आपका 27 का राइट आंसर हो जाएगा, B option is the correct answer, यानि SH greater than CH greater than N bond H greater than OH तो यह इसका right answer हो जाएगा इसके बाद next question आता है आपका 28 Sum Neutronic का उधारण है Sum Neutronic का उधारण बताएगे तो 28 का right answer हो जाएगा यह option is the correct answer Sum Neutronic का उधारण है यह भी important question है इससे अरवार question पूछे जाते हैं तो इसका right answer हो गया A option is the correct answer जो sodium और manganesium उनके जो Sum Neutron की संक्यात क्या है समान है तो इसमें A answer is the correct answer हो जाएगा इसमें क्या है कि नीचे 11 और 12 12 और 11 और उपर 23 और 24 इसका right answer हो जाएगा A option is the correct answer इसके बाद next question आता है आपका 29 इक आयन कारवाइड a l4 c3 का नाम है एक awards April 4 c 3 का नाम है तो 29 का right answer हो जाएगा ऑप्सन अमीखिं ही demandie is the correct answer thread इसका बाद next question आता है ऐसा पस्वाद सी जाएगा इस सक ęले sucksब का प्रसा करता कंप प्रद्हशत करता है इसके बार नाएक्सire को सना आता है आपका 31 जक्रन्ट यंग मेगनीज सेकेंड संकूल में एगुमित इलेक्टोन की संक्या है एगुमित इलेक्टोन की संक्या है पूचिए तो 31 का राइट आंसर हो जाएगा आपका C option is the correct answer मतलब इसकी अंतरगत जो एगुमित इलेक्टोन की संक्या होगी वो एक होगी इसके बाद next question आता है आपका 32 crystal चेतर विपाटन होगी प्रणाम को प्रभावित करने वाला कारक है तो 22 का राइट आंसर हो जाएगा आपका D option सब्सक्राइब करें दकाट कारें प्रफजिर करता है रिंड है अभर अधिया क्वच्ट ड रेडियोथ शेट, तरीक नहीं पूचा है, तो 33 का राइट ढालो जाएंगा रेडियोथ शेल चेल सकता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका A option is the correct answer, सलन, इसके बाद next question आता है आपका 34, बेंजीन के सल्पोनी करण में प्रियोक्त होने वाला electron इस नहीं है, बेंजीन के सल्पोनी करण में प्रियोक्त होने वाला electron इस नहीं का नाम पूचा गया है, तो आपका 34 का right answer हो जाएगा A option, SO3, SO3 is the right answer, सल्पोनी करण में प्रियोक्त होने वाला electron इस नहीं, तो ये तो आपको सबको आता हो, simple question पूचा गया है, इसके बाद next question आता है, आपका 35, electronic spectroscopy में chromophore समू है, electronic spectroscopy में chromophore समू है, तो ये आपका बिल्कुल BSC finally ये से पूचा गया है, बिल्कुल simple question है, तो आपका 35 का right answer हो जाएगा A option, minus NO2, minus NO2 इसका right answer हो जाएगा minus NO2, इसके बाद next question आता है, आपका 36, Qnolin का scinculation किया जाता है, Qnolin का scinculation किया जाता है, तो 36 का right answer हो जाएगा B option, इसके बाद next question आता है, आपका 37, पाइरोल, प्रीडीन, तथा पाइरीडीन, की चारक्ता का किरम है, पाइरीडीन की चारक्ता का किरम पूचा है, तो 37 का right answer हो जाएगा D option, प्रीडीन, ग्रेटर देन, पाइरोल, तो इसका right answer हो जाएगा, इसके बाद next question आता है, आपका 38, निमले कि तमेंसे किसे एलिगीन के ओजोनी हाप गर्टन से, मेथिनल एवं प्रोपिन, टू ओन प्राप्त होते हैं, तो 38 का right answer हो जाएगा, C option is the correct answer, टू मेथिल प्रोपिन, इसके बाद next question आता है, आपका 39, इसके बाद next question आता है, तो निमले कि तमेंसे कौन सी species बिदमान रहती है, जब गिलाइसीन के बिलियन को अमली बनाया जाता है, तो निमले कि तमेंसे कौन सी species बिदमान रहती है, तो 40 का right answer हो जाएगा, आपका A option, A option is the correct answer, S3N positive bond CH2 bond COOH, इसका right answer हो गया, A option is the correct answer, इसके बाद next question आता है, आपका 41, निमले कि तमेंसे कौन सा एक कारवीन है, निमले कि तमेंसे कौन सा एक कारवीन है, तो इसका कारवीन पूचा है, तो 41 का right answer हो जाएगा, आपका C option R2C, R2C, और ये बोदी हैं, इसका right answer हो जाएगा, C option R2C, इसके बाद next question आता है, आपका 42, सूची एक को सूची दो के साथ सुमिलित कीजिए, और सूचीयों के नीचे दी के कूट का प्रियोक कर सही उत्तर चुनिए, तो सही उत्तर पूचा है, तो 42 का right answer हो जाएगा, A option, 42 का right answer हो जाएगा, A option is the correct answer, मतलब एएadol sungurean, कैंवेट ऐन काम है, कैंवेट अभिकिर खिया होती है, कैंवेर उसकी अंतरागत क्या होता है, यह उसकी अंतरागत कारवनिकजय। काम में आते हैं और बेंजोइक संगनन होता है उसके अंतर गत आपका जे सी एन माइनस साइनाइड आयन फुद्विर रखी तरह कारे करते हैं लब इसका राइट आंसर होगा यह ऑफसन इसके बाद नेक्स कुछन आता है आपका 43 निमले के तो योगिक का फूरा कीजिए फू इसका राइट आंसर हो गया आपका सी ऑफसन इसके बाद नेक्स कुछन आता है आपका 44 निमले के तो योगिकों पर बिचार कीजिए तो इसका उपर दी गए जो योगिक दी गए है उनके एसन बन हविकिरिया सीलता की गटते हुए किरम सही अनक्रम में क्या होगा तो इसक इसके बाद नेक्स कुछन आता है आपका नेक्स कुछन क्या आता है 45 दी गए योगिक में किरेल केंदर दो थता तीन का निस्पिच बिन्यास क्या है तो इसका राइट आंसर हो जाएका 45 का राइट आंसर हो जाएका डी ऑप्सन 2S,3S 2S,3S तो इसका राइट आंसर हो गया इसके बाद नेक्स कुछन आता है 46 प्रोटोन एम एन एम आर के लिए एक सद्धर्व योगिक TMS में कितने तोले प्रोटोन है कितने तोले प्रोटोन है तो 46 के राइट आंसर हो जाएगा C आपसन इस दा करेक्ट आंसर यानि 12 प्रोटोन है इसके बाद नेक्स कुछन है आपका 47 इसके बाद नेक्स कुछन आता है आपका 48 लन्ञें के साफिक हुई है इसका से लिए आरे तो इसे एक इसे से लिए डिर्शेक है इसका राइट अंसर हो जाएगा 49 का राइट अंसर हो ज़ाएगा 49 का राइट अंसर हो जए C option is the correct answer एक बीटा D Glycopyrinogen इसकी सरजना आए बन बीटा बन बीटा एक किसकी राइट बीटा D Glycopyrinogen इसकी सरजना है ठीक है इसके बाद next question आता है आपका 50 नमर कौन संगनन बॉलक का उधारण नहीं है कौन संगनन बॉलक का उधारण नहीं है यानि संगनन बॉलक का उधारण कौन सा नहीं है तो 50 का राइट अंसर हो जाएगा आपका D option is the Teflon संगनन बॉलक का उधारण नहीं है इसके बाद next question आता है आपका 51 प्रात्मे कैमीन को थेले कमल के उपयोग से संसलेशित किया जा सकता है यहाँ अविकरिया कहलाती है क्या कहलाती है प्रात्मे कैमीन को थेले कमल के उपयोग से संसलेशित किया जा सकता है यह आवकिरिया क्या कहलाती है तो 51 का राइट आंसर हो जाएगा D option ग्रेवल थेले माइड आवकिरिया यह बरी बरी इंपोर्टेंट आवकिरिया है और यह बी एसी फाइनल के अंतरगत पूछी भी गई थी तो इसका राइट आंसर हो गया D option is the correct answer इसके बाद साथियो next question आता है आपका 52 निमले के तब गिरिया अनकुरम में A और B क्या है उत पार निकालने हैं तो इसका जो C6, S6 है संदर HNO3 के साथ अब गिरिया कराएंगे संदर HNO3 की उपस्तति में अवी Ha diffus Ao4 के साथ अब गिरिया कराने पर क्या प्राप्त होगा तो इसका राइट आंसर होजाएगा जो हमें A option प्राप्त होगा editing और इंसके बाद dynamics प्रतिय स्धापन सरवाद क्रिया सील कॉन है तो 53 आफ में प्रतियस्तापन में सरबादए Muslims का विटयोन हो गया प्रसक्राइब कैश्च लेगा 50 जाओन उसके बाद सब्सक्राइब कि अबकिरिया में A वा B क्रम से क्या है इस अबकिरिया वह भी पूरा किजिए C6H5 and NH2 की अबकिरिया SCL पर 0 degrees Celsius ताप पर करवाई जाती है Na NO2 की अपस्तती में तो इसके क्या उत्पात बनेंगे मतलब क्या उत्पात बनेंगे तो 55 का राइट अंसर हो जाएगा आपका D option यानि किलोरोडाई एजोनियम किलोराइट बनेगा और फिनॉल बनेगा B तो इसका राइट अंसर हो गया D option is the correct answer इसके बाद next question आता है आपका 56 और अपका प्रिया करते हैं तो 56 का राइट अंसर हो जाएगा आपका C option is the correct answer यानि टॉलेन अविकरमक के साथ आपका इसके बाद next question आपका आता है 57 57 57 नियूंतम उर्जा वाला संक्रमन कौन सा है तो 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 नियूंतम उर्जा वाला संक दोस्तो तो राइट आंसर हो जाएगा इसका 58 का राइट आंसर हो जाएगा आपका D option D option is the correct answer साथ यह आपको phenol दिये हैं इनके अंतरगत किया है कि इनको किस की किरम में लिखना है इनको अमली सामत की किरम में लिखता है तो D option is the right answer इसके बाद next question आता है 59 नेमलें किसमे से किस अविकारक द्वारा phenol phenol phyionen बनता है नेमलें किसमे से किस अविकारक द्वारा phenol phy node बनता है तो यह भी very very important question है 59 का राइट आंसर हो जाएगा आपका C option तेले-क आयड रार्ड और phenol प्योग किया जाता है phenol phenol phy komma type ult कि लिए और very very important इसका प्रतिविम पूचा है आपको तो इसका प्रतिविम पूचा है आपको इसका राइट आंसर हो गया इसके बाद नेक्स कुछन आता है आपका 61 यह होगा को विरंजित किया जा सकता है तो 61 का राइट आंसर हो जाएगा आपका वी ओप्सन इस दा करेक्ट आंसर सोडियम आइडरोकसाइड की अपस्तति में बेंजोयल किलोराइड और फिनॉल है और फिनॉल से क्या किया जाता है इसे ब्रेंजित किया जा सकता है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लीवर होती है इसके अंदर संग्रेत रहता है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ग्लाइकोजन डी ओप्सन इस दा करेक्ट आंसर इसके बाद नेक्स कुछन आता है आपका 63 का राइट आंसर हो जाएगा आपका वी ओप्सन न्यूकलियोटाइड के बालक होते है न्यूकलिय कमलक किसके बालक होते है बालक होते है इसके इसके बाद नेक्स कुछन आता है आपका 64 न्यम्ड लेके तो मैसे कौनसी स्पीसीज प्रवलतम चार की तरह एकार करती है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 64 का इसका राइट अंसर हो जाएगा आपका ve Of Sun O R negative Hep A negative Queens O R negative species ग्या है कि O R negative species प्रफ़तम 4 की तरह कारे करती है तो इसका right answer हो जाएगा लग्योट airport करेक्ट आंसर इसके बद content Ju Reards नूसके डाले या नेब अमट करिया में उत्वाद होगा निमिन अवगिरिया आपको अब्रिया दिरिये तो इसका इसका राइट आंसर हो जाएएक आपका 65 *** भी ओप्सटन इस दा करेक्ट आंसर में सबेस Innit WWE के ड़ा रेक्ट आनशर में सॉलुषान हे लिए इस लिए करवाई है ड़ाना है चारव हर यहर पेपर भी हमें साथि Pent कमेंट कर दीजिए solution नहीं चाहिए सरम है तो साथ यो कमेंट बिलकुल किया करो अगर मेरा हतुम आशला वड़ाएंगे तो मैं बैतर से बैतर प्रणाम दूंगा आपको बैतर से बैतर करने की सुचूंगा कि मैंने कितना अच्छा किया अगर कमी हो तो कमी बताईए और जो भ बिटामी 66 66 इसका राइट आंसर हो जाएगा ए ओप्सन टॉक फिर अवी विल्कुल इंपोरेंट को सनने बाइव वाले स्टुडेंटों को आता ही होगा तो इसका राइट अंसर हो जाएगा टॉक फिर टॉक फिर जानते होंगे और जिसको प्यार होगा वो भी अच्छी त अंसर होगी तो इसके बाद को स्याओ घर तक स organize your denkt pretty तो इसके बाद भी वाट तो इसके बाद लिए चत्के टॉक से कौन से संमंद सत्य नहीं है तो 69 का राइट आंसर हो जाएगा आपका सी ओप्षन इसके बाद नेक्स्ट कुछन आता है आपका 17 चार की उपस्तती में एस्टर का सामनी करण हो जाएगा तो 70 का राइट आंसर हो जाएगा तो 70 का राइट आंसर हो जाएगा आपका सी ओप्षन आता है आपका 71 निम्लिकित कॉलाइड में से किसका स्वर्णांक नियुनतम है तो 71 का राइट आंसर हो जाएगा A option gelatin A option is the right answer gelatin निम्ड लिकिसमें कोलाइड में से किसका स्वड़नांग नियुनतम है तो gelatin का चुक्या है स्वड़नांग नियुनतम है very very important question है और simple question है इसके बाद next question आता है आपका 72 CO2 अनू के लिए स्वतनतता की कोटी है CO2 अनु के लिए सोतंतता की कोड़ी पूछी है, तो 72 का राइट अंसर हो जाएगा, बी नमज यानि चार, चार होती है, CO2 अनु के लिए सोतंतता की कोड़ी कितनी होती है, चार होती है, तो इसके बाद next question आता है, अब का 74, इसके बाद नेक्स कुशन आदा आधा है वह सेवन्टी फॉंट बन मोलर्ता दीए 0.1 NA2SO4 billion के लिए आइनेक सामर्त है आइनेक सामर्त पूचिए तो 74 का right answer हो जाएगा 74 का right answer हो जाएगा B option 0.3 यानि आनेक सामर्त क्या होगी तो इसका right answer हो जाएगा B option 0.3 इसके बाद next question आता है आपका 75 सही कतन का chain कीजिए तो सही खतन का चैन करेंगे तो 75 का right answer हो जाएगा C option यानि drug crystal thermography में उपयोग में आते हैं जो drug crystal होते हैं वो thermography में उपयोग में आते हैं तो इसका right answer हो जाएगा C option is the correct answer इसके बाद next question आता है आपका 76 दाब बढ़ाने पर निम लेकिज में से कौन सी सामय वस्ता बाई और खिसक जाती है दाब बढ़ाने पर जो pressure बढ़ाते हैं अपन बढ़ाएंगे तो मलता कौन सी सामय वस्ता बाई और खिसक जाती है तो 76 का right answer हो जाएगा D option is the correct answer D option D option कौन सा है NO2 और 2 NO2 यह क्या है कि दाब बढ़ाने पर इनकी सामय वस्ता किसक जाएगी इसके बाद next option आता है आपका 77 यदी C RMS बर्ग मादे मूल बेग C बार ओसत बेग थतास यह क्या लिख रहा है C M अधिक्तम प्रायक्ता बेग हो तो किसी निच्चे तापमान पर निच्चे तापमान पर क्या पुझा है निच्चे तापमान पर C RMS ratio C bar ratio C M है तो इसका right answer क्या होगा तो यह क्या है physical chemistry से question आया हुआ है तो 77 का right answer हो जाएगा A option is the correct answer इसके बाद next question आता है क्या 78 72 कैसे आगया क्योंचा question था 77 इसके बाद 72 यह तो करा दिए मैंने 78 78 आगया h2 plus i2 से क्या बनता है 2 hi अब किरिया के लिए सामें 64 64 है तो hi 1y2 h2 plus 1y2 i2 के लिए सामें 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 के पूचा है तो इसका right answer हो जाएगा 78 का right answer हो जाएगा B option 0 1 1 2 0 1 1 2 इसका right answer हो इसके बाद next question आता है आपका 79 यादि किसी आद्रक्स gas के लिए 2 mol समतापी रूप से निर्वात में 2 atmosphere दाब और 25 degree Celsius ताप पर 2 liter से 10 liter तक प्रसारित किये जाते हैं तो इस प्रसारण में gas द्वारक किया गया कार है तो 79 का right option होगा B option is the correct answer यानि सुनने होगा इसके बाद next question आता है आपका 80 नमर दोत्य कोटी की अवगिरिया के लिए कोटियों से बिल्कुल question पूछ रहे हैं अर बार तो इसका रटके जाना कोटियों को तीनों को यानि इस तरहां मात रख वगिरा वो सारी चीज रटके जाना तो 80 का right answer हो जाएगा आपका A कुछ है तो 80 बन का right answer हो जाएगा आपका D option D option is the correct answer D option is the correct answer बन फॉंट बन फॉंट बन फॉंट इसके बाद next question आता है आपका 82 निमले कितमे से किसका इमांग का अधिक्तम होता है तो A option दिये हैं इसके अंतरकत आपका 82 का right answer हो जाएगा A option बन फॉंट नहीं जिरो फॉंट इसका क्या है कि जो इमांग होता है वो सबसे अधिक्तम होगा freezing point है वो सबसे अधिक होगा इसके बाद next question आता है आपका 83 billion जिसमें 5 gram NaOH 500 mg billion के आधन में गुला हो तो इसकी molar तक क्या होगी तो इसकी molar तक याद करनी है तो इसका right answer हो जाएगा A option 0.25 0.25 molar था इसके बाद next question आता है आपका 84 very very important question हर बार मलब final जाया हुआ है और final में पूछते भी है तो इसका right answer हो जाएगा आपका 84 का right answer हो जाएगा C option डेल उसकार साइं प्लस 85 इसका right answer हो गया आपका क्या हो जाएगा तो 85 का right answer हो जाएगा आपका V option is the correct answer EN बराबर N2 H2 upon 8M2 तो इसका right answer हो गया V option is the correct answer इसके बार next question आता है आपका 86 NS3, H2, O2 और CO2 के लिए दियेगा बायो मंडले इस तरांक 4.17,0.244,1.366 बात 3.59 है कौन सी guess सबसे आसानी से द्रभी करत्त की जा सकती है Nat.86 का right answer बताइए साथियो 66 का right answer क्या होगा तो इसका right answer हो जाएगा NJ 3 जिसके लिए क्या गया है सबसे ज्यादा kinda ऐसे च्ना के वांडरोल इस तरांक के तो इसका राइड आंसर हो जाएगा a option क्यों में अशानी से द्रभी करत्त इसका बंडरवाल इस रांग सबसे ज़्यादा होगा वह आशनी जे दिर्भी गरत होगी इसके बाद एक्स कुछ ना था है आपका यह क्या हो गया पिपर का सोरी छमाज चाहेंगे इसके लिए कौन सा नम्मर था इसके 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 आपको इन कुछनों को डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगा मैं बहां से पढ़ लेना इसके बाद नेक्स कुछन आता है 93 निम्ले किसमें से उस कॉलाइडी बिलियन का उधराण कौन सा है जिसमें द्रवे प्रावस्ता ठोस माध्यम में पर छिप्त है तो कॉलाइडी बिलियन का उधराण पूचा है तो इसके 93 का राइट आंसर हो जाएगा डी ओप्शन मक्ष इसके बाद नेक्स कुछन आता है आपका 94 जब एक एलेक्ट्रोन का बेग बढ़ता है तो इसकी डीव रोगली तरंग दरे का मान क्या होगा बढ़ेगा या गटेगा या इस्तर रहेगा तो 94 का राइट आंसर हो जाएगा आपका वी ओप्शन कटता है जब एक एलेक्ट्र की संख्या है कुल कच्छकों की संख्या पूचिए तो 95 का राइट आंसर हो जाएगा डी ओप्शन इस दा क्रेक्ट आंसर यानि सोले होगी 16 इसके बाद नेक्स कुछन आता है आपका 96 समांगी उत्परे रख का उधारण है उल्लग समांगी उत्परे रख का उधारण कौन सा है निम्न आप्शन में से तो 96 का राइट आंसर हो जाएगा आपका सी ओप्शन लेड चेमर प्रक्रम समांगी उत्परे रख का उधारण ह इसके बाद नेक्स हो नाढागता हो गया कि आणिवार अन्द रॉकल्वे क्रिक्राग में एंट्रोपी परिवर्तन का चिन को सब्सक्राइब हो जाएगा प्तरान इसके बाद नियुक्तन को ट्रॉब अन्सर यूपने मेंन ti तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन एंटू नाइट्रोजन जो नाइट्रोजन गेस होती है वो क्या है अवरक्ति स्प्रेक्ट्रम प्रदस्ट नहीं करता है इसके बाद एक सुछन आता है आपका 99 नसल का बिलेटा गुणनफल प्रदस्ट नहीं करता है इसके बिलेटा मौल प्रती लीटर में कितनी होगी तो 99 का राइट आंसर हो जाएगा यह उप्शन टू इन्टू टैन की पावर मैनस फोर इसका राइट आंसर हो जाएगा यह उप्शन इसके बाद नेक्स कुछन आता है आपका अंडर नमर अंडर कितनी मैनत कर रहा हूं अगर आप नहीं पड़ेंगे अगर आपका सेलेक्शन नहीं होगा तो मेरे लिए कुछ एक किया गया करम मेरे लिए ऐसी ही मैंने करम किया है अगर आपको बिलकुल कंटेंस्ट है कि इन पेपरों को जिसने भी पड़ा होगा उसको 100% में गारंटी द करते हैं तो इसलिए बता दूं सातियों जो मेरे साथ लगा होगा जिस प्रकार मैंने अपने लेक्चर अप्लोड की हैं और उसने देखे हैं मेरे साथ तो उसका कंफरम देता हूं और बिलकुल इस के पेपर का जो 2022 का होगा उसका लाइफ सॉलूशन करवाऊंगा मैं तो ब प्रतिबंदी आणविक कच्चक के बारे में कौन सा खतन सही है तो प्रतिबंदी आणविक कच्चक के बारे में आपके ये उप्योग्त सभी जो खतन है ये सारे सही है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उप्योग्त सभी तो क्या है कि प्रतिबंदी आणविक कच्चक ये परमाडवी कच्चकों को तुल नाँ में कम इस्थाई होते हैं और इन में नाविकों तो करो उसका उसला बढ़ाओ और अच्छे अच्छे से प्रिवेर करेगा मेरी गलतियां बताओ मैं स्वतारूंगा कि सर आपकी बहुत सही नहीं है सर कुछ कमी बताओ मेरे में ठैंक यू